Hello everyone, welcome back my channel knitting with sarita. देखिए, आज मैं बहुत ही प्यारा और बहुत ही इजी डिज़ाइन आपके लिए लाई हूँ, जिसको भी सीधा और उल्टा बुनना आता है वो ये डिज़ाइन को आसानी से बना सकते हैं। वो भी ये देखिए, आप इस डिज़ाइन को jeans sweater, jeans half sweater या फिर boys sweater में अप्लाई कर सकते हैं, या baby ब्लैंकेट में भी इसको आप अप्लाई कर सकते हैं। ये देखिए, ये इसका राइट साइड है और बैक साइड कुछ यूँ है। इस डिजाइन को बनाने के लिए आप टेन के मल्टीपल में फंदे ले लें, प्लस टू एक्स्ट्रा स्टिच ले लें। ये डिजाइन, एक डिजाइन सिक्स रो में कंप्लीट हो जाता है। ये देखें, ये डिजाइन देखिए, एक बार यहाँ बना है, फिर इसकी नेक्स्ट रिपीट यहाँ पे हो रहा। तो आपको मैं स्टेप बाय स्टेप बताऊंगी। चलिए बनाते हैं इस डिजाइन को कैसे बनाना है। आप किसी भी कलर में इस डिजाइन को बना लें, बहुत ही प्यारा लगता है। ये देखिए, ये थोड़ा उभरा उभरा लगता है। इसमें मैंने ट्वेंटी टू स्टिच डाल रखे हैं। फंदे डालने के बाद एक लाइन बना दिया है। ये सीधे साइड को है। अब हम डिजाइन बनाना स्टार्ट करते हैं। ये देखिए, फर्स्ट स्टिच हम स्किप करेंगे, वन टू थ्री, यानी इसको मिला के फोर, फोर स्टिच हम उल्टे कर लेंगे, then धागा पीछे, वन, बुनाई नहीं करनी है, टू थ्री फोर, फोर फंदे हमने ऐसे ही निकाल लिए। अब देखिए धागा अपनी तरफ, one two three four five six, two four six stitch, धागा back, one two three four, धागा अपनी तरफ, लास्ट के ये फोर स्टिच उल्टे, one two three and four, एक लास्ट में ये इसको हम सीधा कर लेंगे।
सेकंड रो है, अब देखिए, जो हमने यहाँ उल्टे किए हैं, उसको हम सीधा बना लेंगे। फ़र्स्ट स्टिच ये निकाल दिया, फोर स्टिच सीधे, वन, टू, थ्री, फोर। धागा अपनी तरफ़, जो फंदे हमने स्किप किए थे चार स्टिच, उसको हम वन, टू, थ्री, फोर, अभी भी उसको बुनाई नहीं करनी है। धागा back side, one, two, three, four, five, six. Six उल्टे किए थे हमने राइट साइड को, ये बैक साइड को सीधे हो जाएँगे। धागा अपनी तरफ़, फिर फोर फंदे हमने स्किप करने हैं, टू, थ्री, फोर। धागा back, one, two, three and four. Second row complete. Third row है, फ़र्स्ट स्किप कर लेंगे, वन, टू, थ्री, यानी फोर स्टिच। धागा back, one, two, three, four. अभी भी स्किप करने हैं इनको। धागा अपनी तरफ़, छह फंदे उल्टे, one, two, three, four, five, six. धागा back, one, two, three, four. धागा अपनी तरफ़, चार फंदे लास्ट के उल्टे हो जाएँगे, दो, तीन, चार, और लास्ट पे ये सीधा। फोर्थ रो है, ये देखिए, जो फंदे उल सीधे हैं उनको हम सीधे ही बनाएँगे उल्टे साइड को। एक, दो, तीन, चार। धागा अपनी तरफ़, इनको स्किप करना है। वन, टू, थ्री, फोर। धागा बैक। अब छह फंदे उल सीधे करेंगे, दो, तीन, चार, पाँच, छ। धागा अपनी तरफ़, one, two, three, four. Last के छः चार फंदे सीधे हो जाएँगे बैक साइड को। फोर्थ रो कंप्लीट हो गए। फिफ्थ रो है, फिफ्थ रो राइट साइड ये सीधे निकाल दिया। इस इस रो में ये उल्टे फंदे हैं, इनको हम सीधे कर लेंगे। ये देखिए, चार फंदे सीधे कर लिए और अभी तक जो हम स्किप कर रहे थे, उनको भी हम सीधे कर लेंगे। यानी इस पूरी रो को हम सारे फंदों को सीधे कर लेंगे। बहुत easy डिजाइन है ये। वन, टू, थ्री, फोर और फोर लास्ट में ये भी सीधे कर लेंगे हम। सारे फंदे सीधे हो गए। अब रॉन्ग साइड है सिक्स रो, इसमें हम सभी फंदों को उल्टा कर लेंगे। ये देखिए फ्रेंड, एक डिजाइन हमारा कंप्लीट हो गया। अब हम नेक्स्ट डिजाइन करेंगे। अब देखिए यहाँ पे हम ये वाला इसको यहाँ कन्वर्ट करेंगे और यहाँ ये सीधे फंदे आने चाहिए। देखिए कैसे एडजस्ट करेंगे। नेक्स्ट डिजाइन का फर्स्ट रो है। हमने पहली बार उल्टे किए थे फर्स्ट में, अभी हम यहाँ पे सीधे करेंगे, यानी फर्स्ट फंदा हम स्किप कर लेंगे और धागा पीछे वन टू, टू फंदे हमारे स्किप कर लेंगे, धागा अपनी तरफ। अब देखिए ये चार फंदे जो सीधे हैं और एक यहाँ से और एक यहाँ से, इन छह फंदों को हम उल्टा कर लेंगे। One two three four five six, धागा बैक। अब देखिए इसमें ये सारे उल्टे थे, वन टू थ्री फोर, ये फोर स्किप कर लिए, धागा अपनी तरफ।
One, two, three, four, five, six. धागा back, one, two, three. Three फंदे स्किप हो जाएँगे और लास्ट वाला फंदा हम सीधे बना लेंगे। सेम रिपीट करना है। अब जो फंदे हमने यहाँ उल्टे किए हैं, ये देखिए, ये स्किप किए हुए हैं, इनको हम बैक साइड से स्किप करेंगे। टू, थ्री, धागा आगे, ये जो उल्टे फंदे हैं छह, उनको बैक साइड से सीधे करेंगे। One, two, three, four, five, six. One, two, three, four. फिर सिक्स सीधे, two, three, four, five, six. Last में टू स्टिच स्किप कर लेंगे और लास्ट वाला फंदा सीधा। सेकंड है, इस डिजाइन का सेकंड रो है, सेम रिपीट करेंगे, सीधे साइड से है, फर्स्ट स्किप करें, one two, two stitch skip करके फिर छह फंदों को हम उल्टा कर लेंगे, दो, तीन, चार, पाँच, छः। फिर चार फंदे सीधे कर लेंगे स्किप, फिर छह उल्टे, लास्ट के थ्री स्टिच स्किप करेंगे और लास्ट स्टिच हम ये कर लेंगे। अब देखिए हम यही सेम रिपीट करेंगे। हमने ये वाले यानी जो ये उल्टे हैं वन टू थ्री, ये फोर लाइन करने हैं। चमक रहा है, आप इतना क्लियर नहीं दिखा पा रही हूँ मैं, इसके लिए माफ करें। ये one two three four, four line हमने ये किया है, तो यहाँ पर भी हम फोर लाइन करेंगे, वन टू थ्री। ये देखिए इसमें दिख रहा वन टू थ्री फोर, यहाँ पर वन टू थ्री एक लाइन हम बैक साइड से और करेंगे, फिर सेम रिपीट होगा, फिर टू लाइन हम सीधे बना लेंगे, एक सीधे एक उल्टा, फिर सेम रिपीट होगा ये वाला पैटर्न, इसके ऊपर ये आएगा। तो इस डिजाइन को बनाने के बाद ऐसा लगता है, ये कुछ उभरा उभरा लगता है, ये देखिए इसको हम स्किप कर रहे हैं, ये देखें।
बहुत easy डिज़ाइन है, कोई भी इसको बना सकते हैं। आपको ये डिज़ाइन अच्छा लगा, हेल्पफुल रहा आपके लिए, तो मेरे इस वीडियो को शेयर करें, लाइक करें और कमेंट करके ज़रूर बताएं। और मेरे चैनल पर नए हो तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन ज़रूर दबाएं ताकि मेरे वीडियोस के नोटिफिकेशन आप तक पहुंचे। Thanks for watching.